पॉस्पाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्रावज़क है वो उपाय करने होंगे जो चिकत्सक वे विशेशक के बता रहे हैं कोरोना वाइरस और जादे न फैले यह हम सभी का दैक्टर है लोगों में इसके प्रती जागरोपता फैलाने के उदेशे से ही आज फर्स्ट बाइट टीम ने मेरट के जाने माने वरिश चिकत सकत डाप्टर विजे बिंदरा से बाचित की उन्होंने कोरोना वाइरस की रोग थाम के लिए तमाम टिप्स हमारे दर्शकों को दिये आज यह देखते हैं उनसे के गई बाचित पहले तुम्हें बता दू नब्बे नहीं 132 देशों में यह पहुँच चुका है अगर हम आज तक का डाटा देखें जो की अभी हमारा जितना भी डाटा है वो चाइना का है और वो ग्रैचुली बिल्ट अप हो रहा है और कंट्रीज का आ रहा है तो exact कल को क्या रेट आएगा नहीं पता है लेकिन अभी हम यह कह सकते हैं कि mortality बहुत हाई नहीं है कि यानि कि मृत्युदर बहुत हाई नहीं है अगर हम age wise देखें तो 0 से 9 years के जो बच्चे हैं उनमें mortality 0.2% है जैसे जैसे उमर बढ़ती है तो मिर्त्युदर बढ़ती चली जाती है 70 से उपर वालों में मिर्त्युदर जादा है और जिन मरीजों को बहुत सारी बिमारिया है जैसा कि हर situation में होता है जितनी सारी बिमारिया जुड़ जाएंगी उतना बिमारियों का खतरा बढ़ते जाएगा उन में ज़्यादा खतरनाक है otherwise general population जो healthy लोग हैं यंग लोग हैं उन में इस तरह का ज़्यादा mortality नहीं है तो सर जैसे इंडिया के बात करें तो यहां पर बहुत साई दवाईयां आप कोरोना को लेकर आ रही है और फिर myths आ रहे हैं कि घरेलून उसके तो क्या यह effective है या फिर यह myth है एक पर देखे करोना वाइरस जो है आप भी जानते हो कितने दिन पहले आया दुनिया में दुनिया को कितने दिन पहले पता लगा दिसंबर में हिंदुस्तान में अभी एक महिना पहले 170 केस पता लगे और हिंदुस्तान माले में रहने वालों को कॉरोना का वाइरस तो पता नहीं था जो कि दुनिया को नहीं मालुम था जो दवाई बताने वालों को आयरुवेद को, होमेपेथ को या जो भी एंडिजेनस दवाई बता रहे हैं उनको कोरोना का पहले कैसे पता लग गया? उन्होंने किन पर टेस्ट की वो दवाई? किन मरीजों को वो दवाई दी गई जिनसे इन दवाई बताने वालों को ये पता लगा कि कोरोना में एफेक्टिव है उनके रिजल्ट क्या थे? कितने लोगों में दी गई? कैसे माने कि ये दवाई कारगर है? तो सर, जैसे घरेलू नुसके भी आ रहे हैं तो क्या ये एफेक्टिव है? कोई time testing उसका proof किसी के पास नहीं है ये सब लोगों के assumptions है कोई specific चीज पर कोई trial अभी नहीं है पर हाँ ये है अगर आप गरारे करते हैं तोड़ा बहुत करते हैं वो एफेक्टिव हो सकते हैं लेकिन कितने हैं? ये आज की तारिक में अभी किसी कोई नहीं पता established चीज कोई भी अभी तक नहीं है फिर भी क्या-क्या सावधानी बढ़ती जाए या किन किन चीज़ें पर ध्यान दिया जाए अगर इससे बचना है? नहीं बचने के लिए देखो mask सब के लिए ज़रूरी नहीं है अगर आपका ऐसी जगहां पर exposure है या आप बहुत सारी बिमारियों से ग्रसित हैं तब तो आप mask लगा कर कहीं जाते हैं तो महां जाएं बहतर तो यह होगा अवाइड करें crowdie places को अवाइड करें cinema को आउड करें जहां पर भी large crowding है उस जगहां को अवाइड करें यह जरूरी नहीं है कि हर कोई mask लगाएगा यह जरूरी नहीं है लेकिन हाँ health professional जैसे हम है हमारे तो पता नहीं हम किस से मिल रहे हैं हमारे लिए जरूरी है जो लोग ICU में काम कर रहे हैं है ना उनके लिए और भी ज़्यादा जरूरी है सब के जरूरी नहीं है दूसरा यह है कि सिर्फ mask लगाने से बिमारी नहीं जाएगी मास को कैसे पहनना है कैसे उतारना है कब उसको dispose off करना है कैसे उसको touch करना है वो भी important है इसलिए mask लगाने के साथ-साथ hand washing बहुत important है क्योंकि हम भार थोरी थोरी दिर पर किसी नहीं किसी चीज को touch करते है तो sir मैं request करूंगी आप एक बार mask पहन के दिखाए हमारे camera पर कि लोग देख सके और इसे सीथ सके देखे यह जो mask है मेरा mask दूसरा डिफरेंट टाइप का है जो surgical mask है उसमें यहाँ strap होता है उसको आप ऐसे कीचे और ऐसे यहाँ रखे यहाँ लगाएं और इसको इस तरीके से पहन ले और यह air tight होना चाहिए यहाँ से आप इसको दबाएं या पहले से इसकी shape ले लें ताकि यह नाग पर completely fit हो जाए यहाँ पर एक metal strip होती है उस metal strip को दबाएं के नाग की shape दे दे और यह इतना fit हो जाए कि इस से हवा leak नहीं करनी चाहिए हवा जो भी जाए वो filter के तुरू जाए दूसर जब हम mask उतारते हैं तो normal tendency क्या होती है ऐसे हट डाला और पकड़के उतार दिया आपको mask भी उतारना है तो आपको इस तरीके से उतारना है क्योंकि यह surface, front वाली surface आपकी environment से exposed है जब आप इसको touch करेंगे तो आपके हाथ फिर खराब जाएंगे अगर आप touch कर रहे हैं तो आपको hand washing करनी बहुत ज़रूरी है जब आपने यह उतार दिया आपको इसको close dust wind में फैक ना है इसको खुली हवा में खुली जगा पर नहीं फैक ना है ताकि दूसरों को भी नुकसान ना पहुचाएं जो recommended mask है ज़्यादा तर लोगों के लिए क्योंकि वाइरस का size बढ़ा है इसलिए सबको N95 पहनने की ज़रूरत नहीं है जो कि आज जायतर यूज हो रहा है ordinary mask सा पहने सुबह से शाम तक से ज़्यादा उसको नहीं पहने next day उसको dispose off कर दे कई तरह के mask हैं sir मार्केट में जो लोगों के मैंने बताया ना ordinary surgical mask सबके लिए सफिशेंट है सर्जिकल मास कहलाते है जो आपने पहन रखा है वोई surgical mask सबके लिए वोई है जो N95 है जो एक special variety का होता है जिसमें pore size तुरह चोटा होता है वो health care के लिए important है जैसे जो लोग ICU में है और वो direct patient के secretion से काम कर रहे है anesthetist है tube डालते हैं मरीज को ब्योश करते हैं या ICU में मरीज को बेंटिलेट करते हैं उनके जो secretions होते हैं वो सबसे ज़्यादा infectious होते है क्योंकि हम testing भी गले से ही करते हैं तो वो infectious material होता है समरे हैं और distance भी जब हम जब ग्रुप से भी मैटर करता है कि जैसे एक ग्रुप वाले को कम हो रहा है ओ पो जादा हो रहा है तो क्या अभी इस पर रिसेच चल रही है और राइट देर सम डाटा एट ओ ग्रुप वालों को जादा हो रहा है या बट इस पर अभी काम चल रहा है conclusive evidence किसी के पास नहीं है कि ओ में ही यह जादा हो रहा होगा ऐसा कोई conclusive evidence नहीं है अभी तक actually में यह disease अभी आ रही है जितने लोग मरीद देखेंगे data reveal होगा सालों साल इस data की study होगी तब actually में हमें exact चीजे पता लग पाएंगी किस type के मरीदे क्या था क्या distribution था यह doctor के अलावा जो epidemiologist होते हैं वो हमें कुछ समय बात बताएंगे कि किस type के मरीजों में कैसे कैसे होता है अभी जो भी कुछ है वो या तो पिछले virus के बेस पे data है या जितना data भी हमारे पस collect हुआ है और उसको हम जितना analyze आज तक कर पाएं है अभी और analysis चलेगी उसमें से और fact निकलेंगे बट इक टाइम अच्छा सर जैसे कि बुखार खासी जुखाम जैसे संकरमन पहले से होते रहे हैं और एक normal संकरमन या normal virus है बट यह कोरोना COVID-19 जिसको नाम दिया जा रहा है यह किस तरीके से अलग है और कैसे क्योंकि बुखार तो normal किसी को भी हो सकता है बट यह कैसे पता किया जाए कि अब हमें जांस करानी जाहिए देखे जो लोग बाहर से आये हैं बाहर से exposure हैं हमारे गर इंडिया की बात करें जो लोग विदेश से हैं और जिनको इस तरह की लक्षण है और उनके जिस एरिया में यह बिमारी है वहाँ पर यह होना टेस्ट होना जुरूरी है लेकिन इनिशली क्या है कि जब यह पहली बार चाइना में पता लगा होगा तो ऐसा तो है नहीं कि मरीज के आते हैं उन्होंने COVID सोच लिया होगा क्योंकि वाइरस तो भी पता लगा है तो लख्षण सब बिमारιों के मिलते जुलते होते हैं बढ़ है आगर किसी को चीक बहुत आ रही है नाग बिल्कुल बंद है उसको recurrent पुरानी सांस की बिमारी की history है तो इसका कोरोना होने का chance कम है इतना तो बंदाजा ले सकते है लेकिन जब इन चाइना के मरीजों में ये सब टेस्ट करने के बाद उनको कोई बिमारी नहीं मिली तब उन्होंने ढूंडा कि हमको कोई unusual वाइरस देख रहा है तब ये suspicion होना शुरू हुआ कि this is something new और हमें ये investigate करनी चाहिए otherwise बाकी routine viral infection से इसको differentiate करना बहुँ मुश्किल है तो सर ये ऐसा बोला जा रहा है कि चाइना से जो ये वाइरस आया है वो उन्होंने खुद लाब में पैदा किया है उसे तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे अभी किसी के पास कोई पका प्रूफ नहीं है suspicions है WhatsApp पे बहुत ज़्यादा है सब चीजों में बहुत ज़्यादा है पर ना तो WHO ने ऐसा बोला ना CDC ने ऐसा बोला है ना जो हमारी organization है अभी किसी ने ऐसा कोई hint किसी को दिया नहीं है कि यह वहाँ से लेप चाहा है पताना चाहें जन तक क्योंका मैसेज़ जन चाहेंगे अबली के लिए तो यही है कि crowded places पे ना जाएं hand washing करें जितना हो सके आज की तारीक में confined रहने की कोशिश करें बहुत ज़्यादा भीड़ वाली जगाओं पे ना करें अगर कहीं पर जाप hospital जाते हैं कहीं जाते हैं किसी चेकर देते हैं hand washing frequently करें